Happy birthday to you.
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। दिनांक 14 जुलाई आपका Happy Birthday, शुभकामनाएं, बहुत सारी बधाइयां आपके एस्ट्रो फ्रेंड की तरफ से। पूरे साल आप ये उपाय कर सकते हैं, कभी भी कर सकते हैं। आज 14 तारीख को तो करना ही करना है, बाकी दिन पे भी आप इसको अगस्त में देख रहे हैं, अक्टूबर में देख रहे हैं, दिसंबर में देख रहे हैं, जनवरी, जब भी देखिए और आपको याद आ जाए कि अरे 14 जुलाई तो आपका बर्थडे है, आपके दोस्त का था, आपके साले का था, आपके जीजा का था, आपके पापा का था, आपके मम्मा का था, किसी का भी, आपके किसी भी नियर एंड डियर का बर्थडे अगर 14 जुलाई को है तो उसके लिए यह एक बहुत बड़ा गिफ्ट है, तोहफा है। किसी को बताना कि उसे पूरे वर्ष किस प्रकार से रहना चाहिए, उसके जीवन में क्या होने वाला है, थोड़ी बहुत भी जानकारी अगर मिल जाती है तो वो उसी हिसाब से तैयार कर लेगा अपने आप को। मित्रों, मैं बताऊं, ज्योतिष अंधविश्वास नहीं है। जो लोग ये समझते हैं कि ज्योतिष शास्त्र अंधविश्वास है, क्या कहा जाए उनकी बुद्धि पर, उनकी सोच पर, बिल्कुल गलत सोचते हैं। ऐसा किसी कीमत पर नहीं सोचना है। ऐसे लोग पूरी तरह से अपने आप को सावधान रखें, हमारे कार्यक्रम से अपने आप को जोड़ कर रखें। हर कार्यक्रम में आपको इतना कुछ मिलेगा कि आप इसके प्रैक्टिकलनेस को, इसके साइंटिफिक पहलू को समझ सकेंगे। आपको यकीन होगा कि ज्योतिष शास्त्र वास्तव में है क्या। आप इस बात को एक्सेप्ट कर सकेंगे, इस बात को स्वीकार कर सकेंगे कि वाकई ज्योतिष शास्त्र के द्वारा हम जीवन में क्या कुछ पा सकते हैं। बहुत हद तक आपको अंदाजा लगता चला जाएगा। समझिए, अब हम आपको बताते हैं 14 जुलाई की ग्रह स्थिति। मिथुन का सूर्य रहेगा, बुध राहु चंद्रमा एक साथ कर्क में रहेंगे 14 जुलाई को सुबह। शुक्र सिंह में, बृहस्पति तुला राशि में, शनि धनु राशि में, मंगल केतु मकर राशि में। पुष्य नक्षत्र में चंद्रमा का प्रवेश है द्वितीय चरण में। यह शनि का अपना नक्षत्र होता है। इस नक्षत्र पुष्य का स्वामी शनि होता है।
सबसे पहले शिक्षा। शैक्षणिक स्थिति 14 जुलाई को पैदा हुए लोगों की आने वाले समय में अगस्त सितंबर में डामाडोल रहेगी। बहुत कोशिशों के बाद भी आपका मन पढ़ने में नहीं लगेगा। सितंबर आते आते आपका मन इतना भटक जाएगा कि कोई अपोजिट सेक्स की लड़की लड़का उसके पीछे पीछे आप वक्त बर्बाद करने लगेंगे। आपकी शिक्षा बुरी तरह से प्रभावित होगी, आपकी सोच बुरी तरह से प्रभावित होगी। थोड़ी सी शिक्षा जनवरी फरवरी में आर्थिक विपन्नता के कारण, आर्थिक संकट के कारण, मनी वाइज क्राइसिस के कारण भी प्रभावित हो रही है। उपाय हम बताएंगे, कर लीजिएगा। 14 जुलाई को अगर पैदा हुए हैं। व्यापार, व्यापार की स्थिति बहुत अच्छी हम मानेंगे। आपके बड़े निर्णय बहुत कारगर होंगे, बहुत काम के सिद्ध होंगे। विषम परिस्थितियां आपके लिए घातक होंगी और उन परिस्थितियों में आपके डिसीजंस बहुत संभले हुए होने चाहिए, नहीं तो मामला खतरनाक है, कहीं से भी आपके पक्ष में नहीं है। हो सकता है कि कुछ परिस्थिति भी आपके विरुद्ध चली जाए। इन परिस्थितियों में भी हम आपको सावधान कर रहे हैं। अगर आप साझा में व्यापार कर रहे थे तो व्यापार के लिए निर्णय जो लेना है वो अपने किसी बुजुर्ग से लीजिएगा जो आपसे 10-15 साल बड़ा होगा। वहां पर भी आप घाटा उठाएंगे और फंस सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर की नौकरी में पूरे वर्ष संभावनाएं बनी रहेंगी, नए परिवर्तन की, नए इंक्रीमेंट की, नए जगह में परिवर्तन की। विदेश भी जा सकते हैं अक्टूबर से नवंबर के मध्य में अगर आप 14 जुलाई को पैदा हुए हैं। ये सारी परिस्थितियां आपके पक्ष में जाएंगी। मतलब आप ये समझिए कि प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए जो 14 जुलाई को पैदा हुए हैं, बेहतरीन समय आ चुका है। कहीं से कोई रुकावट नहीं, कहीं से कोई दिक्कत नहीं, कहीं से कोई परेशानी नहीं।
अगर आप 14 जुलाई को पैदा हुए हैं और सरकारी नौकरी आप कर रहे हैं तो प्रमोशन का वक्त आ गया है। सितंबर के मध्य से लेकर के और अक्टूबर के मध्य के बीच में प्रमोशन हो जाएगा। अधिकारियों के साथ कुछ स्थितियां परिस्थितियां पक्ष में नहीं थी तो वो भी आ जाएंगी। किसी बहुत बड़े प्रोजेक्ट पे भी आप वर्क कर सकते हैं। ये प्रोजेक्ट आपका अपना प्रोजेक्ट होगा। अगर आप गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, 14 जुलाई को पैदा हुए हैं, तो कई संपत्ति भी आप बढ़ा सकते हैं, बना सकते हैं। सूर्य मंगल का प्रॉपर साथ आपको मिलेगा। दाम्पत्य जीवन दिक्कत है, सितंबर में ही परेशानी है, अक्टूबर में फिर ठीक होगा, नवंबर में फिर परेशानी हो जाएगी। तो उठा पटक उठा पटक मैं दोनों पर छोड़ता हूं कि कौन कितना चलाना पा चाहता है, कौन कितना चला पाता है, इस पर पूरी तरह से सब कुछ निर्भर करेगा। प्रेमी जीवन में वैवाहिक स्थितियां सुगम होते होते रुक जाएंगी, बहुत अच्छी नहीं रहेंगी। उठापटक होते होते फरवरी मार्च आते आते सेपरेट हो जाएंगे आप लोग। बीमारियों की स्थिति, न्यूरो प्रॉब्लम और पैनक्रियाज की दिक्कत, किडनी और हीमोग्लोबिन से संबंधित समस्याएं बढ़ सकती हैं। आपको उन समस्त समस्याओं पर काबू रखना होगा। किसी मंदिर में, धार्मिक स्थान पर, आप अन्य धर्म के हैं, हिंदू धर्म के अलावा मानते हैं, तो वहाँ पर कुछ पुस्तक दान करें। 3 शनिवार लगातार कर दीजिएगा। और जब भी ये कार्यक्रम देखें, इंक्लूडिंग टुडे, आज भी आप कर सकते हैं उपाय, खाना खिला देना है 3 लोगों को, कुछ लोगों को, 4 5 7 10 लोगों को, जितने चाहें आप। अगर आज आपकी शादी की सालगिरह है तो उसके लिए क्या उपाय है, आपकी स्क्रीन पर है। 3 कन्याओं की शादी में मदद करके 3 बच्चों की शिक्षा में धन दान कर दीजिएगा, 1-2 महीने की फीस दे दीजिएगा, बस। बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत प्यार आप लोगों को। आप लोग का ये जन्मदिन हमेशा मंगलकारी रहे, ऐसे हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं, नंबर आपके सामने स्क्रीन पर है, नीचे चल रहा है, और प्लेट पर डेट्स हैं शहरों के। आपके शहर में हम कब रहेंगे आप देख करके समय ले सकते हैं। नमस्कार, श्री राधे।
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।